Hello friends, welcome to YouTube channel education Niketan. आज के हम इस वीडियो में 22 दिसंबर 2020 को यूपीपीसीएस की जो RO की मुख्य परीक्षा हुई थी उसके उत्तर कुंजी को लेकर उपस्थित हूँ। यह पेपर आपके जो आगामी 27 दिसंबर को Bpsc की प्रारंभिक परीक्षा होने जा रही है उसमें Current Affairs के लिए बहुत ही मददगार है, क्योंकि इसमें अक्टूबर और नवंबर तक के Current Affairs पूछे गए हैं। राष्ट्रपति ट्रंप के कार्यकाल के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका निम्नलिखित में से किन संधियों या समझौतों से अलग हुआ? ईरान परमाणु समझौता, पेरिस एग्रीमेंट एवं ओपन स्काई ट्रीटी। हमने कल की जो एक इंटरनेशनल Current Affairs की वीडियो डाली है 16 मिनट की, उसमें लगभग सही बता दिया है कि किस किस से अमेरिका अलग हुआ है। तो इसका सही उत्तर होगा कि तीनों ही संस्थाओं से अमेरिका अलग हुआ है। इसके अलावा आप या तो वहाँ देख लीजिएगा यूनेस्को, टीटीपी, WHO जैसी संस्थाओं से भी अमेरिका ने खुद को अलग कर लिया है। नेक्स्ट है, भारतीय फिल्म एवं टेलीविज़न संस्थान के शासी परिषद के अध्यक्ष के किसे 2020 में नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है शेखर कपूर। कैप्सूल वन से में इफेक्ट मिल जाएगा। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन भारतीय मूल की महिला नवंबर 2020 में न्यूजीलैंड की सर्वप्रथम मंत्री बनी है? इसका सही उत्तर है प्रियंका राधाकृष्णन। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य ने हाल में फलों एवं सब्जियों के न्यूनतम समर्थन मूल्य के लिए निर्धारण का फैसला लिया है? इसका सही उत्तर है केरल। नासा के किस अंतरिक्ष यान ने चंद्रमा पर जल के होने की पुष्टि की है? इसका सही उत्तर है सोफिया। नेक्स्ट है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट इसका रॉन्ग है कि 2020 की विजेता ट्रॉफी हरियाणा ने लिया। हरियाणा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 की मेजबानी करेगा। यह स्टेटमेंट राइट है, यानी कि केवल दो। हाल ही में पाकिस्तान के विज्ञान और प्रौद्योगिकी यानी science and technology minister Fawad Chaudhry खबर में रहे, क्योंकि इन्होंने इतने जोश में आ गए कि उन्होंने पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में बोलते हुए पाकिस्तान को पुलवामा का श्रेय दे दिया कि पुलवामा पाकिस्तान ने कराया था। अगर आप UPSC की भी तैयारी कर रहे हैं तो एक सूचना आपके साथ साझा कर दे रहा हूं। इसके बाद हम नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। Unacademy Learning App पर आप डेली UPSC CSE 2021 के लिए T twenty daily current affairs quiz में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको Unacademy Learning App download करना होगा। इसका समय डेली संध्या साढ़े सात बजे है। सेशन के बाद आपको डिटेल आंसर और एनालिसिस भी उपलब्ध होती है। इसके लिए आपको जितने भी प्लस एक्सपीरियंस है लेने के लिए यूज करना होगा कोड EDUNIKETAN, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट में पिन कर दिया गया है।
नेक्स्ट है कि सितंबर 2020 में मनाए गए विश्व पर्यटन दिवस 2020 का थीम क्या था? तो इसका थीम था पर्यटन और ग्रामीण विकास, यानी 15 का ए। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तरी अमेरिका के बृहद झील प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग सर्वाधिक विकसित है? इसका सही उत्तर है इस्पात और इंजीनियरिंग। नेक्स्ट है, काली कपास मिट्टी निम्नलिखित में से किस नाम से जानी जाती है? इसका सही उत्तर है कि रेगुर नाम से जानी जाती है, यानी 17 का डी। नेक्स्ट है कि कुछ आदिवासी की जनजातियाँ दी हुई हैं और आपको उसको मिलान करना है। बहुत सिंपल है, आपको पता होना चाहिए कि कोन्याक नागालैंड का है, यानी डी का पहला। इसके बाद जो आपका लिम्बूस है वो सिक्किम का है, यानी सी का फोर्थ। इस हिसाब से इसका सही उत्तर होगा ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से देश चारों ओर से लैंडलॉक्ड है? आप अगर मैप में देखेंगे तो आर्मेनिया और अजरबैजान काफ़ी न्यूज में है। आर्मेनिया को भी अगर आप विकिपीडिया करेंगे तो इसको लैंडलॉक बताता है, लेकिन ऊपर वाले साइड से ब्लैक सी से टच करता है, तो यानी इसको पार्शियल लैंडलॉक हम कर सकते हैं, पूरे के पूरे लैंडलॉक की श्रेणी में से हम नहीं रखेंगे। अगर पूरे के पूरे लैंडलॉक की बात करें, आप मैप पे एक बार चेक कीजिएगा, बोत्सवाना और इथोपिया दोनों ही लैंडलॉक कंट्री है, यानी इस हिसाब से इसका आंसर होना चाहिए 3 और 4, जबकि किसी भी ऑप्शन में 3 और 4 नहीं दिया हुआ, इसलिए हमने इस क्वेश्चन पर स्टार लगा दिया है। नेक्स्ट है कि नदी दिया हुआ है, उसके किनारे कौन से शहर अवस्थित हैं दिया हुआ है, आपको बताना है कि कौन सा मेल गलत है। वन राइन नदी के किनारे है, कायरो नील नदी के किनारे है, न्यूयॉर्क हडसन नदी के किनारे है, लेकिन वियना जो सिटी है वो वोल्गा नदी के किनारे ना होकर डेन्यूब नदी के किनारे है, यानी बीस का सही उत्तर होगा डी। नेक्स्ट चलते हैं, आपको कोयला का खदान दिया हुआ है और भारत के राज्य बताने हैं आपको। एक बार मैच कर लेते हैं। सोहागपुर मध्य प्रदेश में है, यानी डी का दूसरा, और डी के दूसरा ही आप खोज लेते हैं तो आपको पूरा का पूरा मैच हो जाता है। झिलमिली कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ में है। कर्णपुरा कहाँ है? झारखंड में है। रामपुर हिमगिरी, हिमगिरी कहाँ पे है? उड़ीसा में। दूसरा क्वेश्चन भी लगातार उसी से दिया है। रण, रण, रंजीत घाटी कहाँ पे है? सिक्किम में है। तंदूर कहाँ है? तेलंगाना में है। बरोरा कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। और लल, ललमिटिया कहाँ पे है? झारखंड में है। Atal mission for rejuvenation and urban transformation AMRUT के बारे में दो स्टेटमेंट दिया गया है। इस मिशन के अंतर्गत 400 शहरों को रखा गया है, गलत स्टेटमेंट है, 500 शहरों को रखा गया है। अमृत योजना देश के 60 नगरीय आबादी को समाहित किया गया है, राइट स्टेटमेंट है, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा केवल दो। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य वर्ष 2018-19 में सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादक था। आप मिनरल्स रिपोर्ट 2020 जो कि जुलाई 2020 में जारी की गई है, उसे जाके ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करें, उससे आपको पता चलेगा कि सबसे अधिक सीमेंट का उत्पादक राज्य राजस्थान था। साथ ही साथ आप अन्य मिनरल्स के लिए भी उस डेटा का यूज कर सकते हैं। प्रसिद्ध ज्वालामुखी पर्वत काराकटोआ निम्नलिखित में से किस देश में है? इंडोनेशिया में है। निम्नलिखित में से सूक्ष्म जीव जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है, साइनोबैक्टीरिया है, यानी कि 26 का डी। भू स्थिर कृत्रिम उपग्रह आवर्तकाल कितना होता है? अप्रॉक्स 24 घंटा होता है, यानी इसका सही उत्तर होगा बी। नेक्स्ट है कि आपको एसिड दिया हुआ है और उसको मैच करना है। सिरका किसमें होता है? एसिटिक एसिड में, यानी ए का 3। इसके बाद जो आपको हड्डियों में होता है कैल्शियम फास्फेट होता है, यानी सी का 1। और इस हिसाब से आप जब मैच करेंगे तो उसका सही उत्तर होगा बी, क्योंकि दूध को खट्टा किससे होता है? लैक्टिक अम्ल से होता है, और आमाशय में होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। फिर आपको, आपको कुछ स्थान दिए गए हैं, बताना है किस लिए फेमस है। पोखरण परमाणु विस्फोट के लिए, यानी बी का पहला हो जाएगा। हरिकोटा उपग्रह प्रक्षेपण के लिए फेमस है। इसके बाद काकरा पर क्या है? न्यूक्लियर पावर प्लांट है। और थुम्बा का है रॉकेट प्रयोजन केंद्र है, जिससे आप आंसर आराम से मिला सकते हैं 29 का सी। डी है, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं सेक्शन रीजन। पारिस्थितिकी के विविध अवयव आपस में एक दूसरे से निर्भर नहीं है, बिल्कुल गलत है, निर्भर है। दूसरा क्या है? मानव क्रियाओं के वातावरण प्रभावित होता है, राइट है, यानी इसका सही उत्तर होगा 30 का डी। रेडियो धर्मिता यानी रेडियो एक्टिविटी के बारे में दो स्टेटमेंट दिया गया है। रेडियो एक्टिविटी एक न्यूक्लियर प्रॉपर्टी है, राइट है। भी फिर दिया गया है कि हाइड्रोजन बम जो है वो basically principle of nuclear fusion यानी कि विखंडन पर कार्य करता है। यह स्टेटमेंट गलत है क्योंकि जो हाइड्रोजन बम है वो नाभिकीय संलयन पर कार्य करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, मानव शरीर अपने लिए विटामिनों का संश्लेषण कर लेता है। सभी विटामिन लिखा हुआ है, अगर विटामिनों का रहता तो मान भी लेते, लेकिन सभी का नहीं करता, इसीलिए हमें फल फ्रूट्स लेने पड़ते हैं। शरीर के उचित विकास के लिए विटामिन अनिवार्य होता है, सही स्टेटमेंट है, यानी ए गलत है, आर राइट है। डी, किस शासक ने सिंघल द्वीप के विरुद्ध 642 ईसा ईस्वी में दो समुद्री अभियान भेजा था? नरसिंह वर्मन प्रथम ने। ये वाले सवाल पे थोड़ी सी डाउट है। निम्नलिखित में से किस राजा ने अपने मंत्रियों को पशुओं पर क्रूरता पर प्रतिबंध लगाने के लिए काशी क्षेत्र भेजा था? इसे हमने जहां तक सर्च करने की कोशिश की कश्मीरी राजा जयसिंह होना चाहिए, फिर भी एक बार आप इसे चेक कर लेंगे।
नेक्स्ट है, विंध्य क्षेत्र के पाषाण युगीन लोगों ने नूतन भूतल काल के अंत में गंगा घाटी में प्रवर्जन किया। रीजन है, जलवायु परिवर्तन के कारण इस काल में शुष्कता का शुष्कता का चरण था। ए और आर यानी असर्शन और रीजन दोनों सही हैं और उसकी व्याख्या भी करता है, इसलिए पैंतीस का सही उत्तर होगा ए। नेक्स्ट है, कश्मीर के शासक जैन उल आबदीन का वास्तविक नाम शाही खां था, यानी कि छत्तीस का डी। छत्रपति शिवाजी से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को कलानुकार कलाक्रम में आपको सजा देना है। जो दिया हुआ है वो ऑलरेडी सजा हुआ है, यानी चाकन के किले पर विजय, अफजल खां का प्रकरण, इसके बाद मुगलों के मतभेद का आरंभ और सूरत पर आक्रमण तथा टूटना। बीस का सही उत्तर हो गया। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के राजपूत सेना का सेनापति कौन था? तो हकीम खान सूर इसके सेनापति थे। निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी सेना ने कलकत्ता के क्रूर पुलिस कमिश्नर चार्ल्स डेकार्ट के की हत्या का प्रयास किया था? इसका सही उत्तर है गोपीनाथ शाह ने। आपको आंदोलन दिए गए हैं, मैच कराना है, Bpsc में भी इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है, आपको पता होना चाहिए। मोपला विद्रोह 1921 केरला में, तेभागा हुआ उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस आज़ादी के टाइम में। इसके बाद आपका पौना विद्रोह हुआ अठारह सौ उन्नासी अस्सी के दशक में, और बंगाल का जो नील विद्रोह हुआ वो उनसठ साठ में हुआ। इसका सही उत्तर हो गया डी। फिर असर्शन और रीजन दिए हुए हैं। मुगल साम्राज्य के पतन के बाद मराठा सबसे शक्तिशाली देश शक्ति के रूप में उभरे, सही बात है। मराठा पहले शासक थे जिनके पास एकीकृत भारतीय राष्ट्रीय सॉरी भारतीय राष्ट्र की संकल्पना थी, तो ये रीजन गलत है, यानी इकतालीस का सही उत्तर है सी। आपको बुक्स दिए हुए हैं और उसके राइटर दिए हुए हैं, आपको बताना है कौन सा मैच नहीं कर रहा है। एनी बेसेंट न्यू इंडिया बिल्कुल सही है, महात्मा गांधी यंग इंडिया बिल्कुल सही है, अरविंद घोष वंदे मातरम बिल्कुल सही है, गोपाल कृष्ण गोखले सत्याग्रह गलत है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में केंद्र शासित यानी यूनियन टेरिटरीज में उच्च न्यायालय का प्रावधान है? आर्टिकल 241, चेक कर लीजिएगा एक बार। राज्यसभा का विघटन नहीं होता है, राइट स्टेटमेंट है। एक तिहाई सदस्य हर दूसरे साल पर सेवानिवृत्त होते हैं, ये भी राइट स्टेटमेंट है, लेकिन असर्शन की व्याख्या रीजन नहीं कर रहा है, इसलिए इसका उत्तर होगा बी। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 संसद से कब पास हुआ है, यानी कि राष्ट्रपति ने कब एसेंट दे दिया इससे, यानी लक्ष्य, यानी आपको ये नहीं बताना है कि लोकसभा से कब पास हुआ, आपको बताना है संसद से कब पास हुआ, यानी वो डेट थी 11 दिसंबर 2019। इसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट दिया हुआ है और आर्टिकल आपको बताना है। अब देखो इसमें अगर आपको क्यों डी आपने पता कर लिया, यानी कि संविधान का एक सौ तीनवां संविधान संशोधन जो है वो पाँचवें पंद्रहवां से संबंधित है, जॉब में रिजर्वेशन से संबंधित है, यानी कि डी का फोर।
इसी हिसाब से आपका आंसर क्या हो जाएगा छियालीस का ए। नेक्स्ट है, भारतीय अर्थव्यवस्था में जीएसटी का संग्रहण अक्टूबर 2020 में रहा। अब अक्टूबर 2020 का जीएसटी कलेक्शन इसलिए चर्चा में था कि कोरोना काल के बाद पहली बार ऐसा हुआ कि जीएसटी कलेक्शन जो है वन लाख करोड़ के बेंचमार्क को क्रॉस कर गया था, यानी कि सही उत्तर क्या होगा ए। भारत के व्यापार सकल घरेलू उत्पाद के बारे में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सत्य है? इसका जो डी ऑप्शन है कि भारत का व्यापार सकल घरेलू उत्पाद अनुपात वर्ष 2019 में 2018 से लगभग 3.4% कम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा डाउटफुल क्वेश्चन है, लेकिन दो और तीन तो एक इसके सही उत्तर हैं। अब जो वन है उस पर थोड़ी सी डाउट है। निम्नलिखित में से कौन सा समायोजित सकल आय ईजीआर की परिभाषा के अंतर्गत आते हैं? लाभांश, लाभांश और विदेशी मुद्रा लाभ यानी फॉरेक्स गेन तो आते हैं, ब्याज लाभ पे थोड़ी सी डाउट है, इसलिए इस क्वेश्चन को आप भी आर एन डी करें थोड़ा सा। नेक्स्ट है कि हाल ही में पहला लैंगिक सामाजिक मानक सूचकांक निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया गया? तो यह जारी किया जाता है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी के द्वारा, यानी पचास का सही उत्तर है डी। आपको फिर फसल दी गई है, उसकी प्रजाति दी गई है, सरसों की प्रजाति वरुणा राइट है, मटर की प्रजाति रचना भी राइट है, अलसी नीलम राइट है, धान की राधे गलत है। खेती के लिए फसल चक्र का क्या महत्व है? इसमें उत्पादन में वृद्धि होती है, बिल्कुल वृद्धि होती है, मृदा की उर्वरकता संरक्षित रहती है, बिल्कुल रहती है, मृदा कटाव कम होता है, बिल्कुल राइट है, यानी तीनों ऊपर के राइट है, उपयुक्त सभी डी ऑप्शन होगा इसका। सिडबी का मुख्यालय लखनऊ में है, यानी कि तिरपन का बी। यूपीएस स्पेशल क्वेश्चन है, हम इसको छोड़ देते हैं, कोई फायदा नहीं है हमारे लिए। मौद्रिक नीति है, मौद्रिक नीति देखिए इसमें ना बेसिकली बी और डी में थोड़ा सा डाउट है, मोस्ट अप्रोप्रिएट मेरे हिसाब से डी होना चाहिए कि राजकोषीय नीति का पूरक है मौद्रिक नीति, ये भी हो सकता है पार्शियल ट्रू। प्रभावी मांग को नियंत्रित करने हेतु प्रत्यक्ष उपाय है, ये भी राइट है, यानी डी होना चाहिए। एक बार आप देखें। एएमयू यानी Anglo Anglo Oriental Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh की स्थापना 1875 में हुई थी। बताएं इसकी स्थापना किसने की थी? ठुमरी के संबंध में दो स्टेटमेंट है, यूपी स्पेशल क्वेश्चन है, उसे दोनों राइट ही, इससे हमें कोई खास मतलब नहीं है। नवाजीन शुजाउद्दौला का बेगम का मकबरा कहाँ पे है? ये भी यूपी स्पेशल क्वेश्चन है, फैजाबाद में, कोई दिमाग नहीं लगाएंगे हम, ये भी यूपी स्पेशल क्वेश्चन है, छोड़ देते हैं इसे। इसके बाद गुलाबी गैंग आंदोलन का संपादक कौन है? तो संपत पाल, ये भी यूपी स्पेशल प्रश्न है, छोड़ देते हैं। यूपी स्पेशल प्रश्न हम नहीं करेंगे। अब अटल टनल जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कुछ ही दिन पहले किया है, उसके बारे में स्टेटमेंट दिया गया है। इसका निर्माण सीमा सड़क संगठन ने किया, राइट है। यह मनाली एवं लो सॉरी लाहौल स्पीति घाटी को जोड़ती है, बिल्कुल सही है। यह हिमालय के पीर पंचाल पर्वत श्रृंखला के मध्य स्थित है, सही है। भारत के सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, यह भी राइट है, यानी कि एक दो तीन चार सभी राइट है, डी। नवंबर 2020 में मालाबार एक्सरसाइज किसके बीच में हुआ था? तो आपको पता होना चाहिए कि हिंद महासागर में भारत ने चीना को काउंटर करने के लिए भारत, यूएसए और जापान, ऑस्ट्रेलिया मिलकर एक्सरसाइज करते हैं, यानी कि पचहत्तर का बी राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2020 महिला जीता? फ्रेंच की टॉप पूरी टैली मैंने आपको रिवाइज करा दी है। फ्रेंच ओपन महिला किसने जीता है? ईगा स्वीतेका स्वियातेक ने जीता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन आपको याद होना चाहिए कि सोफिया केनिन ने जीता है और यूएस ओपन जीता है नोमी ओसाका ने। इस तरह से पुरुषों का भी आप याद रखिएगा। ऑस्ट्रेलियन जीता है नो, नोवाक जोकोविच ने, फ्रेंच जीता है राफेल नडाल ने और यूएस ओपन जीता है थी, थियम ने। आप एक बार ना जो उप विजेता है उसे भी देख लीजिएगा, क्योंकि बिहार में थोड़ा अपना अलग सिस्टम चलता है, उप विजेता भी पूछ लेते हैं यानी किसे पराजित किया था। अभी जो एग्जाम हुई थी जुडिशियरी की, उसमें उन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन का उप विजेता ही पूछा था पुरुष का, जिसका सही उत्तर था थिएम, राफेल नडाल ने थिएम को हराया था। इसके बाद है कि बोबेल राम कलावन हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं? भारतीय मूल के हैं ये। सेशल्स, ये भी मैंने आईआर की जो इंटरनेशनल Current Affairs की वीडियो डाली है उसमें भी इस फैक्ट का हमने जिक्र किया है। इकतीस अक्टूबर 2020 को भारत में पहली समुद्री यात्रा समुद्री हवाई जहाज ने निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ से उड़ान भरी? सही उत्तर है अहमदाबाद। ये इंडियन साइंस कांग्रेस कब कब हुआ उसका एक चार्ट दिया हुआ है, आप एक बार चेक कर लेंगे। सबसे लेटेस्ट पुणे में हुआ था, इसी से आपको बन जाएगा डी। नेक्स्ट है कि इजराइल के साथ सामान्य संबंध नहीं है। हमने जो कल वाली वीडियो बनाई है उसमें भी इस फैक्ट का जिक्र किया कि चार देशों के साथ समझौता किया है। अभी जो लेटेस्ट समझौता हुआ है वो यूएई और बहरीन ने किया है, जिसका अब्राहम एकॉर्ड नाम है। तो इस चीज़ को भी आप याद रखिएगा, यहाँ से भी सवाल उठने की पूरी संभावना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, यानी सही नहीं है। सर्वप्रथम सूर्योदय इसके मिजोरम राज्य में होता है, यह स्टेटमेंट राइट नहीं है। भारत विश्व का सातवां बड़ा देश है, सही है। भारत जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का दूसरा बड़ा राष्ट्र है, ये भी सही है। भारत की भू सीमा का विस्तार पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर लगभग है, यह भी राइट है। निम्नलिखित में से पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में शामिल नहीं है, थालघाट, भोरघाट, पालघाट तीनों शामिल है, खैबर दर्रा शामिल नहीं है। नेक्स्ट है कि नगरीकरण औद्योगिकरण का अनुसरण करता है, बिल्कुल राइट है। विकासशील देशों में नगरीकरण अपने आप में एक आंदोलन है, ये राइट नहीं है, यानी कि इसका सही उत्तर होगा सी, तिरासी का सी। नेक्स्ट है कि आपको एन ए पी सी सी के अंतर्गत जो प्रोग्राम चल रहे थे उनको ईयर आपको बताना है। इसका जो सही उत्तर है, यानी कि जिस क्रम में दिया गया है वो सब राइट है, वन टू थ्री फोर, यानी यही क्रम होगा कि Enhanced energy efficiency 2009, national water mission 2011, national mission for sustaining Himalayan ecosystem 2014 और national mission for sustainable agriculture 2008। Next देख लेते हैं असर्शन बेसन रीजन पे बेस्ट क्वेश्चन है। पश्चिमी देशों में नगरों में पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियों की संख्या अधिक पाई जाती है, राइट है। पश्चिमी देशों में कृषि कार्य नवीन तकनीकों से किए जाते हैं जिसमें पुरुषों की भागीदारी अधिक होती है। दोनों सही है लेकिन व्याख्या नहीं करता, इसलिए इसका सही उत्तर होगा बी। नदी घाटी परियोजना और नदी दी गई है। रिहंद, रिहंद का रिहंद हो जाएगा, नागार्जुन, कृष्णा, पोचमपाद, माता टिलवा बेतवा है, अपोदमपाद गोदावरी है। इस सबसे इस हिसाब से आपका सही उत्तर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है अर्जेंटीना की खेती के लिए पंपास का मैदान मुख्य है, बिल्कुल सही है। पंपास की उपजाऊ मिट्टी तथा शीतोष्ण जलवायु फसल तथा घास उगाने के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोनों स्टेटमेंट सही है और ए आर की, की व्याख्या भी आर ए की व्याख्या भी करता है, यानी इसका सही उत्तर हुआ ए। अब अठासी नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। पाकिस्तान में बांग्लादेश की तुलना में अधिक नस्लीय एवं जातीय विविधता है, बिल्कुल सही है। पंजाबी पाकिस्तान को आधिकारिक भाषा है जबकि अधिकांश लोग बोलने में उर्दू भाषा का प्रयोग करते हैं, ये सही नहीं है, यानी कि अठासी का सी। भारत में निम्नलिखित में से कोयली पेट्रोलियम शोधन शाला कहाँ स्थित है? गुजरात में स्थित है। इसके बाद आपको बताना है शहर का नाम दिया हुआ है, नदी का नाम दिया हुआ है, कौन सा मैच सही नहीं है। जबलपुर, नर्मदा, कोटा, चंबल, नासिक, गोदावरी बिल्कुल सही है। हैदराबाद मूसी नदी के किनारे है, यानी कि नब्बे का बी रॉन्ग है। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा गैस का युग्म गोताखोर को सांस लेने संबंधी क्रियाओं में उपयोग में किया जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑक्सीजन एवं नियॉन, यानी इक्यानवे का बी। जौ के अंकुरित बीजों के किण्वन से बने शराब को कहते हैं, इसको बियर कहते हैं। आप सब तो क्या ही कहने हैं। इसके बाद अक्टूबर अठारह अक्टूबर 2020 को भारत ने निम्नलिखित में से किस मिसाइल का सफल परीक्षण, परीक्षण किया था? तो ब्रह्मोस सुपर क्रूज मिसाइल नौसेना वर्जन का इसका परीक्षण किया था, 93 का बी राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्राचीन आदिम पृथ्वी के वायुमंडल में अनुपस्थित थी? इसका सही उत्तर है ऑक्सीजन नहीं था। इसके बाद कोरोना रोगियों को उपचार के लिए प्रयुक्त हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन दवा निम्नलिखित में से किस पौधे के छाल से बनती है? तो सिनकोना के छाल से दवाई बनती है, यानी 95 का सी। श्वेत वस्त्र काले वस्त्रों की अपेक्षा ठंडे होते हैं क्योंकि वे संपूर्ण प्रकाश को परावर्तित करते हैं। इसके बाद आपको एक सूची दी गई है और उसमें उसके केमिकल नेम दिया गया है। जैसे प्लास्टर ऑफ पेरिस को क्या कहते हैं? तो कैल्शियम सल्फेट हेमीटाइट्रेट कहते हैं। और जिन्हें आपने डी का फोर्थ सही कर लिया, ये आपके पूरे के पूरे आंसर मिल जाते हैं, यानी सी का आपका हो जाता है। वॉशिंग पाउडर क्या है? सोडियम कार्बोनेट। इसके बाद बेकिंग सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट और ब्लीचिंग पाउडर ये हो जाता है आपका कैल्शियम ऑक्सीक्लोरेट।
97 का सी। 98 है, इस क्वेश्चन को हम छोड़ देते हैं क्योंकि इसमें ना थोड़ी सी डाउटफुल है। वैसे अगर आप मेरे हिसाब से जाइए तो डायोड सबसे पहले आया, फिर ट्रांजिस्टर आया, इसके बाद आईसी और एसएमडी को लेकर ना थोड़ा सी डाउटफुल, इसलिए छोड़ देते हैं इसको। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित तीर्थंकरों को आपको मैच करनी है। इसका सही उत्तर है सबसे पहले अभिनंदन, इसके बाद पद्म प्रभु, इसके बाद विमलनाथ और सबसे अंतिम में मुनि सुब्रत नाथ, यानी 99 का ए। ये सिंपल क्वेश्चन है, बिहार के लिए इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि महाजनपदों से प्रश्न पूछने का एक ट्रेंड रहा है बिहार में। 16 महाजनपद की राजधानी आप याद ही कर लें। सुरसेन की राजधानी, सुरसेन किसकी थी? तो मथुरा की थी, न कि कौशाम्बी की थी। तो इसका राइट कौन नहीं है? सी। शेरशाह सूरी का अंतिम अभियान निम्नलिखित में से कौन सा था? तो कालिंजर का अभियान था, यानी कि 101 का ए। शेरशाह सूरी से संबंधित कोई भी प्रश्न आए उसको आप ज़्यादा ध्यान से देखें। नेक्स्ट है, आपको युद्ध दिया हुआ है, आपको मैच करा देनी है। खानवा का युद्ध आपको पता होना चाहिए कि कब हुआ था, पानीपत के जस्ट बाद हुआ था, यानी कि 27 में हुआ था। तालीकोटा 65 में हुआ, चौसा उनचालीस में और कन्नौज 40 में, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। फिर निम्नलिखित में से कौन सा, सॉरी, निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा छत्रपति शिवाजी के काल में प्रचलित नहीं थी? इसका सही उत्तर है रूका, रुपया, टका और लारी थी। निम्नलिखित में से सैयद खान के साथ यूनाइटेड इंडियन पेट्रियाटिक एसोसिएशन का संस्थापक कौन था? तो राजा शिव प्रसाद। Bpsc के लिए भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। लखनऊ में स्थापित अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के महासचिव के रूप में किसे चुना गया था? तो एन जी रंगा को चुना गया था। नेक्स्ट है कि आपको <clears throat> कलानुसार सजा देना है इसमें। तो सबसे पहले हुआ था पंजाब का विलय, सिक्किम का विलय, इसके बाद बर्मा का विलय और सबसे अंतिम में हुआ था झांसी का विलय, यानी 106 का बी। फिर आपको बताना है कौन सुमिलित नहीं है। इसमें दो सुमिलित नहीं है क्योंकि अखिल भारतीय डिप्रेस्ड क्लास की स्थापना अठारह सौ उन्नीस सौ अट्ठाईस की जगह पर 1930 को हुई थी और बॉम्बे सोशल रिफॉर्म की स्थापना 1908 की जगह पर 1903 में हुई थी। यानी इस हिसाब से ये क्वेश्चन डिलीट होने वाला है। सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में आपको बताने हैं। महात्मा गांधी को नमक कानून तोड़ने के विरोध में सजा नहीं दी गई थी, गलत है, सजा दी गई थी। और दूसरा है मदन मोहन मालवीय, देवदास गांधी और एम से के एम मुंशी के कानून तोड़ने की सजा दी गई थी। तो ये स्टेटमेंट राइट है, यानी कि 108 का बी। नेक्स्ट है कि राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति 213 में, यानी कि 109 का बी। फिर है कि राष्ट्रपति की तरह उपराष्ट्रपति का चुनाव भी अप्रत्यक्ष होता है, बिल्कुल सही है, इनडायरेक्टली होता है। राज्य की विधायिकाओं के सदस्य दोनों चुनाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये राष्ट्रपति के क्षेत्र में ही निर्वाचित केवल भाग लेते हैं। तो दूसरा गलत, पहला सही, यानी 110 का ए। 111 है, भारत में नीति आयोग की स्थापना कैबिनेट नोट के द्वारा हुई थी, यानी कि 111 का सी। नेक्स्ट है, आपको मैच कराना है, आप मैच करा लीजिएगा, बिल्कुल इन्होंने एकदम सटा सटा कर दे दिया है। इसका सही उत्तर हो जाएगा 112 का डी, यानी कि सबसे पहले हुआ दांडी यात्रा, इसके बाद गांधी इरविन समझौता, इसके बाद सांप्रदायिक घोषणा और सबसे लास्ट में हुआ पूना समझौता। हाँ, एक क्वेश्चन को मैं बार बार कह रहा हूँ कि इससे एक प्रश्न पूछे ही भी जाएंगे, Bpsc मेंस में पूछा गया, UPPSC RO में पूछा गया, और मैं कह रहा हूँ कि Bpsc प्रीलिम्स में भी यहाँ से क्वेश्चन रहेगा। हमने कैप्सूल वन में इसके लिए डिटेल पूरी जानकारी दे दी है आपको। सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग के अधिनियम में संशोधन किया गया है। यह संशोधन तेरह मई 2000 को आत्मनिर्भर भारत पैकेज के अंतर्गत एमएससी की नई परिभाषा घोषित की, बिल्कुल राइट है। एक जून 2020 से प्रभावी हुई, ये भी राइट है। इसमें जो सर्विस सेक्टर और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का डिफरेंस था जो अलग अलग किया गया था उसे खत्म कर दिया गया है। इसकी लिमिट क्या है इसे भी आप देख लेंगे। इसका सही उत्तर है डी। 114 राजस्व तटस्थ दर जो हाल ही में समाचार पत्रों में था वह संबंधित है, वह जीएसटी से संबंधित है। भारतीय अर्थव्यवस्था है, इस पेपर का सबसे आसान सवाल है। मिश्रित अर्थव्यवस्था है। कुसुम एक तिलहनी फसल है, इसका वैज्ञानिक नाम है कार्थेमस टिको टिक्टोरियस। नेक्स्ट है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आईसीएआर के निम्नलिखित तकनीकी परियोजनाओं का विचार कीजिए। आरंभ के वर्ष के अनुसार इनको सजाना है आपको। तो अगर आपको एक चीज़ पता हो कि राष्ट्रीय कृषि अनुवेशी परियोजना 2006 में शुरू की गई थी और सबसे आखिरी है, इस बाकी परियोजना पहले शुरू की गई थी, तो आपका आंसर आपको पता चल जाएगा कि होगा ए। तीव्र औद्योगिकरण हेतु निवेश करण, ये भी यूपीएस स्पेशल क्वेश्चन है, ग्रेटर नोएडा है, तो हम नहीं करें ज़्यादा विचार। हाँ, ये अच्छा क्वेश्चन है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के ऋणों का उपयोग निम्नलिखित में से किस उद्देश्य से किया जा सकता है? तो इसका सही उत्तर होना चाहिए बी, भुगतान संतुलन में अस्थायी कमी को पूरा करने के लिए। इसके बाद आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि हमने बताया भी है, शायद कैप्सूल टू में बताया है, नहीं कल उसमें आईआर वाले में बताया है कि आईएमएफ का एक जो नया सदस्य है वो कौन सा देश बना है, ठीक है, और किस नंबर का सदस्य है, इस दोनों फैक्ट को आप बताएंगे। नेक्स्ट है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि मुद्रास्फीति अर्थव्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन से वर्ग पर लाभकारी होते हैं। मुझे लग रहा है कि इसका हिंदी जो अनुवाद है ना, लेनदार और देनदार, वो थोड़ा सा डाउटफुल है, तो इसलिए हम इंग्लिश में ही देख लेते हैं। Creditors, investors in bond and security, debtors and consumers.
देखो इसमें क्या होता है कि अगर आप मुद्रा स्फीति में बात करें तो कौन प्रॉफिट में होगा, तो जो डेप्टर रहेगा ना, जो लोन लिए रहेगा, तो उसको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट देना रहेगा उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। लेकिन जो जिसने क्रेडिटर ने पैसा दिया था, जिसमें दिया था उसमें वैल्यू ज़्यादा थी उसकी, और बाद में उसे वैल्यू कम हो जाएगी, यानी जो उसे मिलेगा उसकी वैल्यू कम होगी और जो डेबिटर्स को देना पड़ेगा उसकी वैल्यू कम होगी। तो इसमें लाभ में कौन रहेगा, डेबिटर्स, यानी 120 का सी। तो ये रहे जी के जी एस के प्रश्न जो कि आर ओ में पूछे गए। हमने इतिहास, सॉरी, हमने मैथमेटिक्स, रीजनिंग और यूपी स्पेशल के प्रश्नों को छोड़ दिया है क्योंकि उससे Bpsc में कोई खास मतलब नहीं बनता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने मित्रों के साथ साझा करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए परीक्षा उपयोगी, खासकर Bpsc की परीक्षा से संबंधित अधिक से अधिक सामग्री लाते रहें। धन्यवाद।